हेलो गाइज विल्कम बैक टो माई चैनल अर्पिता किर्थी आप सब कैसे है बताएं मैं तो अभी उठी हूं निंस है कि गुबटा स्कूल जाएगा तो वह भी ब्रस्च कर रहा है और मैं जा रही हूं दूद बूद गरम करने उसका टिफिन ड़ी करने के लिए तो जो लोग अभी देख रहे हैं जो लोग अभी तक Subscribe नहीं किये जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करती है लाइक कम्न शेयर जरूर करना जल्दी से मेरे चैनल के इतना बड़ा कर दीजे और जो लोग Facebook पेज से देख रहे है पेज को भी फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं पेज में वीडियो डालती हूँ, तो पेज को भी थोड़ा से बढ़ा कर दीजे, तो अभी मैं रत्ती हूँ, और बेटा लेट हो जाएगा, बाद मैं आप लोगों से बाद करती हूँ, ठीक है, बाइ, ये थर दूद करम हो रहा है, सारे फ्रेंड्स में वो ये करेगा, शेयर करेगा, तो दोनों सैंड्विच है, और केचप है उसका, तो इसका टिफिन बॉक्स रेड़ी, आई काटने पूर, मैं ब्रेक्वस्ट लेकर आगी हूँ, मेरा कॉफी अल्मोस ठंडा हो गया है, जैम लगाना, हुस्बेंड का चाहे, तब तक कॉफी ठंडा हो गया, तो मैं जल्दी से ब्रेक्वस्ट कर लेती हूँ, फिर आप लोगों सबात करती हूँ, तो अभी मैं बनाऊंगी ओर्ट्स मैं ब्रेक्वस्ट का चीला, तो एक लिए मुझे धनिया की चाहिए, क्योंकि बेटा कबसे बोल रहा है, दिया की चट्नी के साथ खाना है, तो उसके लिए मैं डाल रही हूँ, क्योंकि बेटा का और मेरा दोनों का होगा सिर्फ चट्नी भी रात को फिर से बनाऊंगी, तो कि तूमे इसमें धनिया ठोड़ा सšका जाल रहे हुं थोड़ा सा नहीं। अधनों अधना बच्छा खासा रहना होगा हुआ ए reward ठार्णियां रहे हुग सब्सक्रिक उत्था ड़ूअ यह ए अब इसमें गोटा जीरा आड़ करूंगी अब कुछी तना आड़ करना है बस तो गोटा जीरा मैंने आड़ कर दिया और मैं आड़ करूंगी ब्लैक सॉल्ट अब लोग बना कर सकते किसी भी आप का स्नैक के साथ आप इसको ले सकते हैं पकोड़ के साथ इसको सांब शीकोषे किसी tu मेरा चटनी रेडी हो चुका है देखिए दोनों अदमी खाएंगे बेटा और मैं तो इतना ही काफी है दोनों के लिए क्योंकि मेरा हस्बेलों भी नहीं आएंगे रखाएंगे उनका यह मिटिंग है तो अब मैं चीला बनानी के प्रिक्रेश्ट कर दियूं तो इसके लिए मुझे चाहिए एक पतीला इसमे आपनों धुड़ों तो लूड़ों पेप्र हम्टन के चाहिए प्रिक्रेशबुड़ों अगा उट मैं उत्रवूंगे अपक्राइबूम्टन मैं और मैं अचाहिए प्रिक्षबूबूबूम्टन के लोगर तो इसमें आड़ करोंगी सूजी तो यह बहुत ही जंदी होता है मैंने पहले भी एक बार दिखाई अब लोग को दिखाई थी अब इसमें आड़ करूंगी दही आड़ करिया दही और इसको पानी देके इसको छोड़ दूगे अभी खुलने के लिए छोड़ दूगे क्योंकि पानी यह पुरा अबसर्ब कर लेगा पानी मैंने अड़ कर दिया है सोग में ले अभी तो कहां रखोंगे अब मैं मेरा जो मेनी चॉपर है उससे सारा वेजिटेबल्स चॉप करोंगी जो तो आप लोग देखें इसमें मैंने कितना वेजिटेबल्स डाला है इसमें मैंने डाला है प्यास उसके बाद कैप्सिकम बींस कैरेट उसके बाद आपका धनिया के पत्ते पहले तो मैंने और संसुजी दही लिया था और उसके बाद मैंने वेजिटेबल सेड़ के आप लोग देख सकते यह पूरा ड्राइ हो चुका है क्योंकि पानी पुरा इसका अब्सूर्ब हो चुका है तो मैं और थोड़ा पानी आड़ कर रही हूं क्योंकि इसका जो तेक्ट कोई बात ने इसी से भी करता है और पानी लगेगा पानी मैंने आड़ कर दिया है अब मैं इसमें आड़ करूंगी नमक इसमें आड़ कर दियो नमक फिर टेस्ट करके फिर बात मैं आड़ करूंगे अभी टाइम नहीं है बेटा को लाने के लिए जाना होगा आड़ कर दिया है नमक इसमें मैं आड़ करूंगी थोड़ा सा गोटा जीरा जीरा जो होता है तो जीरा मैंने आड़ कर दिया है एंड आपका थोड़ा से मिर्ची पाउडर जो लोग अब आवोएट करना चाते हैं जैसे मेरे हस्बें बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं तो इसमें आपका ग्रीन चीली है इसके अंदर बुलना बुल गही थी ग्रीन ची करने के लिए थोड़ा सा मिर्ची पाउडर एड किया है तो यह बैटर मेरा रेडी हो चुगा है इसको अच्छे से स्मूध करना होगा और अभी तो मैं नहीं खाऊंगे मेरे हस्बेंड भी नहीं आएंगे तो खाने के लिए तो अभी बेटा आने के बाद ही खाएंगे तो गाइश इसको ढख के रग दी आके बनाऊंगी जब तक मूद होएगा तब तक मेरा बन जाएगा तो अभी मैं रखती हूदी हो जाओ बैटा बेटा कुलाने कि लिए जाना होगा तो की मैं रीडी हो चुकी हो जहारी है अभी और मेरा मूद बूरा खराब हो गया है कि मैं जो बटर्फ्लाई येरिंग पैन के रहती हूं न वो मेरे पिलो के नीचे में खोल के रखी थी तो अभी देख रहे हुए एक है और एक नहीं है क्योंकि सुबह को मैं मॉस्क्यूटोनेट उठा रही थी तब अगर गिर गया है तो मॉसी ज़ाड़ू देखके लेके चल सामने देखिए एक्जाइम भी है वो जो ब्लू कलर का स्काई कलर का बिल्डिंग देख रहा है और इसके बाद ही मेरे हस्बंड का उफिस है फॉर्चुन टार वो तो मैं आप लोगों को पहले ही दिखा चुकी हूँ वो देखिए है वो मेरे हस्बंड का उफिस मन मेरा घर में ही पड़ा हुआ है कि मेरे यह रिंग कहा जला गया तो जाके तुरंत भी डूंडूंगे मैं तो जाइस मैं घर आ गई हूँ और मतलब मुझे वीडियो जो शूट करना है उसका भी मुझे कुछ यह नहीं था फिर भी थोड़ा थोड़ा वीडियो ली हूँ तो मतलब मन इधर ही पड़ा हुआ था कि मेरा यह रिंग को गया है और गुड निउस यह है कि मैं आके पहले i cache अंदर हो सकता है तो वही हुआ मुझे मीरा स्फिए यह हो जाता है तो मतलब मुझे बहुत बुरा लगता है और बेटे को तो लाने के लिए जाना ही होगा तो इसलिए मतलब जाना ही होगा तो जाना पड़ा तो मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा टाइम बढ़ जाता पहले यह रिंग ढून लूँसके बाद जासू को पर टाइम नहीं था बट थैंक गॉड के मुझे मिल गया मैं वह कहा लुट में दिखा रही हूं महिल करो क्या है कौन सा यह रिंग हो गया था दिखा रही हूं कांथ मैं यह कांड मैं कि पहन एविए फब होने लुट मैं कर्हेट कर रही थी तो उस टाइम पर समिंग पर मुझे एरिंग खोलना पड़ा तो इसलिए खोल Хोल के मैं रख कि मौस्कुटे नेट में अगर मतलब यह रिंग फ़सा हुआ है देखने के लिए और वही हुआ है यह देखिए यह देखिए यह रिंग कहा पर मतलब छुपके बैठा है रुकर निकाल देए कि फाइनली मुझे मिल गया थैंक गॉड कि मिल गया तो मुझे दोनों यह रिंगे मिल गया एक तो पिलो के नीचे अल्री था और यह वाला भी मिल गया अब भी रिलीफ मिल रहा है मुझे कि मिल गया मुझे फाइनली भागवान अब कभी नहीं रखूंगी पिलो के नीचे बॉक्स में रखूंगी बाबा डर लग रहा था कि मौसी अगर जाड़ू दे के लेके चली गई क्योंकि वह जाड़ू देने के बाद बाहर क्या सब ढू गया है तो मतलब बहुत मेरा फेवर यह रही वह यह देख लीजे अच्छे से जिनको भी देखना था वह भी देख लीजे क्योंकि मुझे बहुत लोग इसके मुझे यह किये थे कि इसका एक फोटो क्लियर ली दीजे पर मैं कहा पर दू फोटो तो इसलिए मैं फोटो नही भी देख पाई यह दिंग बहुत जादा सुंदर है और इसको मैं पहनी हुई थी क्योंकि यह ऐसा हूप में है तो पहन के सोने में भी दिक्कत नहीं होती है तो बहुत मतलब क्या बोलो कमफरटेबल है और इसका जो डिजाइन है बहुत सुंदर है तो अच्छा लगता है क 3.30 अलड़ी बज गया है और मेरा बेटा भी नहार आ है तो मैं जा रही हूँ जल्दी से बना के लाके फिर खाके सोना है तो यह दिखिए मैं बनाना स्टार्ट कर रही क्योंकि बहुत भूख लगी है अभी मैं कब सुबह को मतलब रेड चाय मतलब डेक पस में ली थी नौ बज़े होगा और यह दिखिए इसको उल्टाते मतलब पलटते बलटते यह तूट जाता है क्योंकि ओट मिल जो है बहुत छोट रहता है तो पुरा तूट टाट गया है तैसा हो गया है जब भी बनाती हो तब भी असाई होता है पर देखिए मेरा जो चीला है एक भी चीला मतलब गोल नहीं बना सब तूट गया है सब यह ग्रीन चटनी और यह है यहां का फिमस चाना पोड़ा बेटा का एक मेरा एक और बेटा अभी भी नहा रहा है टाइम देखिए आप 3.51 अब लोग सोचिए कितने बज़े हम लोग लंच करते हैं अभी निकला है जोल्दी पै भूक लगी है तो यह देखिए मैं सोई हुई हूँ पीछे मॉस्कूटूनेट भी लगा है पुरा बेट का हलत खराब है और इतना पेट दर्द हो रहा था मेरा छे बज़े से अभी नौ बजने के बाद उठी तो पेंकिलर खाने के बाद मतलब पेंकिलर खाका के यह लगत सब्सक्राइब क्या करूं पता नहीं डॉक्टर भी दिखाए उसके बावजूद भी पेट दर्द होए जा रहे होए जा रहे है और मतलब टॉलेट करने लाइक पेट दर्द है इसना ज्यादा पेट दर्द